नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, एपल ने कुछ समय पहले एक प्रेस रिलीज इशू किया था, जिसमें उसने अनाउंस किया था कि वो अपने सभी एपल म्यूजिक सब्सक्राइबर्स के लिए लॉसलेस ओडियो सर्विस लेकर आ रहा है. तो क्या है ये लॉसलेस ओडियो? क्या हम इस सर्विस को इंडिया में भी एक्सपीरियेंस कर पाएंगे? और कौन-कौन से डिवाइसिस में हम लॉसलेस ओडियो को सुन पाएंगे? इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में मैं आपको दूँगा. मेरा नाम है सिद्धार और आप देख रहे हैं टेक्नो एडिक्स इंडिया. दोस्तो इस चैनल पर हम आपके लिए एपल प्रोड़क्ट से रिलेटिड बड़ ही इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मिटिव वीडियो लेकर आते हैं. तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सबस्क्राइब कर ले. तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर लॉस्लेस अर्डियो है क्या चीज? दोस्तों अगर आपको याद हो तो पहले हम म्यूजिक सीडीज में म्यूजिक सुनते थे. उसके कुछ सालों बाद MP3 सॉंग्स आए और उन्होंने म्यूजिक सीडीज के मार्केट को एकदम खर्ण कर दिया. और अब म्यूजिक स्ट्रीमिंग सर्विसिज के आने के बाद हम लोग MP3 सॉंग्स को भी डाउनलोड करना भूल गए हैं. लेकिन एक चीज जो हमें से ज़्यादतार लोगों ने इस पूरे ट्रंजिशन में नोटिस नहीं की वो थी साउंड कॉलिटी. जो साउंड कॉलिटी हमें म्यूजिक सीडीज में मिलती थी, वो साउंड कॉलिटी हमें MP3 सॉंग्स में और म्यूजिक स्ट्रीमिंग सर्विसिज के सॉंग्स में नहीं मिलती है, क्योंकि इन दोनों में ही म्यूजिक फाइल्स को कम्प्रेस किया जाता है, जिनसे उनकी साउ Audio Coding Codec में होती है जिसमें Music की Quality इतनी अच्छी नहीं होती Lossless Audio में अब Music Files ALAC यानि Apple Lossless Advanced Codec फॉर्मेट में आएंगी जिसमें की Music Quality CD Quality के बराबर या कुछ cases में उससे भी बेटर होगी लेकिन इसमें एक catch है जिसके बारे में मैं वीडियो में आगे आपको बताऊंगा तो अब आम आते हैं दूसरे सवाल पर कि क्या हम इस Lossless Audio Service को इंडिया में experience कर पाएंगे दोस्तो फॉरंग कंट्री में कुछ Service Provider जैसे की Tidal और Amazon Music पहले से ही High Resolution या Lossless Audio Services प्रोवाइड करते हैं लेकिन इंडिया में अभी कोई भी ऐसा Service Provider नहीं है जो ये Service Provider करता हो हाँ कुछ समय पहले Spotify ने अपने Premium Subscribers के लिए High Quality Audio Services को Launch करने की बात कही थी लेकिन ये Service साल के End तक ही Launch होने की उम्मीद है ऐसे में Apple की Lossless Audio Service इस तरह की पहली Service होगी जो इंडिया में लॉंच होगी Apple जून से अपने सभी Apple Music Subscribers को उनकी Library के सारे सॉंग्स Lossless Music Quality में अवेलेबल कराएगा तो ये Apple Music Subscribers के लिए एक अच्छी खबर है दोस्तों अब आता है सबसे important question कि हम इस Lossless Audio Service को सुन कैसे सकते हैं यहां पर अगर आपके पास Apple के AirPods, AirPods Pro या AirPods Max कोई भी है तो आप इन में से किसी पर भी Apple की Lossless Audio को नहीं सुन पाएंगे क्योंकि ये सारे ही Bluetooth devices हैं और Bluetooth के थुरू इस High Quality Sound को ट्रांसफर करना पॉसिबल नहीं है लेकिन Apple ने Announce किया है कि वो बहुत जल्दी और iPad के Built-in Speakers पर भी Lossless Audio को experience कर पाएंगे लेकिन अगर आप इस Lossless Audio की Quality का सही मज़ा लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप Apple के Lightning to 3.5mm Audio Converter Jack को यूज करके एक High Quality Wired Headphone की मदद से इस Sound Quality का असली मज़ा ले सकते हैं क्योंकि इस Lightning to 3.5mm Audio Jack Converter में Digital to Analog Converter होता है दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि जब Apple के किसी भी डिवाइसेस पे हम Apple का Lossless Audio सुन नहीं सकते तो Apple ऐसी सर्विस से लाउंच ही क्यों कर रहा है तो इसके दो रिजन्स मुझे लगते हैं पहला कि Apple अपने Apple Music Subscribers को एक Additional Service देना चाहता है जिसके लिए अभी उनको दूसरे सर्विस प्रोवाइडर्स के पास जाना पड़ता था तो Apple अपने सभी Music Subscribers को अपने Apple एको सिस्टम में ही रखना चाहता है दूसरा रिजन हो सकता है दोस्तों Apple का एक Possible Product Launch Apple अपने आने वाले AirPods Pro और AirPods Max के मॉडल में कुछ ऐसे hardware changes कर सकता है जिससे हम इन devices पर Apple का Lossless Audio सुन पाएंगे और यही इन devices की USB भी हो सकती है तो दोस्तों हमें उमीद है कि Apple की Lossless Audio से related आपके questions का आपको answer मिला होगा हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको इसकी जानकारी मिल सके दन्यवाद